Hello and welcome to Telly Talkies दोस्तों, bigg Boss सीजन 15 की असली शेरनी बन चुकी हैं तेजस्वी प्रकाश। घायल होकर भी, जख्मी होकर भी हार नहीं मानी इसने और आखिरकार pratik sehajpal को अपने सामने झुका दिया। हासिल कर लिया प्रतीक से map का एक हिस्सा। क्या है पूरी खबर, चलिए हम आपको Telly Talkies पर बताते हैं। लेकिन अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जरूर करें और बेल आइकन को दबाएं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि घर के अंदर फिलहाल टास्क चल रहा है जिसमें जंगलवासी डाकू बने हुए हैं और ऐसे में तेजस्वी घेर लेती है pratik sehajpal को, क्योंकि प्रतीक जंगल एरिया वाले गार्डन में आता है और प्रतीक से वो map हासिल करने की कोशिश करती है। प्रतीक उसको map नहीं देता। खींचातानी में तेजस्वी का नखून टूट जाता है, खून आने लगता है, लेकिन तेजस्वी नहीं रुकती। प्रतीक कहता है कि आपके चोट लग गई है, आप रहने दीजिए, आपको दर्द होगा। आपका अगर नखून मेरी जैकेट में फंस गया तो आप काफी परेशान हो जाएंगी। तेजस्वी कहती है तुम मेरी परेशानी की चिंता मत करो, मुझे दे दो फिर map. प्रतीक नहीं देता, लेकिन तेजस्वी हार नहीं मानती और लगातार लड़ती रहती है, जिसका नतीजा ये होता है कि प्रतीक खुद हार मान लेता है और तेजस्वी map का एक हिस्सा हासिल कर लेती है। वो हिस्सा जो pratik sehajpal के पास था, वो कागज का टुकड़ा जिसको जोड़कर अब जंगलवासी map को पूरा कर पाएंगे। लेकिन अभी एक और हिस्सा बचा है और वो निशांत का हिस्सा है। देखना ये होगा कि क्या तेजस्वी घायल होने के बावजूद भी आगे टास्क में परफॉर्म कर पाएंगी। वैसे तो अभी तक तेजस्वी नहीं बैठी, उनके हाथ में खून निकल रहा है, पर वो लगातार खेल रही हैं, वो लगातार लड़ रही हैं, जैसे मर्दानी लड़ती है। आप क्या कहेंगे, कमेंट्स में लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।